हेलो एवरीवन, यहाँ पर हमारे पास ये क्वेश्चन है, हमने यहाँ पर इसे इंटीग्रेट करना है। तो कैसे करें इसे? वेल, इसे इंटीग्रेट करने के दो मेथड हैं। पहला मेथड सिंपल है, डायरेक्ट है। दूसरा मेथड उसमें एक प्रॉपर्टी यूज़ होगी। मैं आपको दोनों मेथड बताऊंगा। तो अगर आप इससे पहले अपने आप ट्राई करना चाहते हो, pause the video and give it a try और उसके बाद मेरा सोल्यूशन देखना। ऑल राइट, तो इसको पहले मैं पहले मेथड से सॉल्व करता हूँ। तो यहाँ पर ये जो इंटीग्रल है इसको हम सेपरेट कर देंगे। Separate means log x divided by log power log x power 4 minus 3 upon, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो हो जाएगा log x power minus three, ऊपर जाएगा तो log x एक तो कट जाएगा और पावर माइनस थ्री हो जाएगी। ये हो जाएगा log x power minus four. अब इन्हें सेपरेट करते हैं तो ये है log x minus three dx minus integration three log x power minus four dx। तो अभी तक बिल्कुल सिंपल है, हमने बस इन्हें सेपरेट किया है। अब इसके बाद जो फर्स्ट है इस वाले में हम बाय पार्ट से इसे इंटीग्रेट करेंगे, बट इसको हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे। अब लॉग वाले में जब हम बाय पार्ट यूज़ करते हैं तो कैसे करते हैं, तो यहाँ पे बिकॉज ये केवल सिंगल फंक्शन है तो हम वन ले लेते हैं साथ में, और अब हम यहाँ पे बाय पार्ट लगाते हैं। तो फर्स्ट और सेकंड फंक्शन क्या लें, तो आईलेट के हिसाब से अगर आप देखें तो लॉगरिथमिक फंक्शन पहले आता है, ये फर्स्ट फंक्शन होगा, एंड एल्जेब्रिक फंक्शन सेकंड में आता है। वन एक एल्जेब्रिक फंक्शन है, तो हम यहाँ पर इसे इंटीग्रेट करेंगे तो क्या है, first as it is into integration of second function, यानी वन का इंटीग्रेशन एक्स होगा, minus integration of differentiation of first. I am sure आप अवेयर होंगे इंटीग्रेशन बाय पार्ट से, तो वही हम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं फॉर्मूला। डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट में माइनस थ्री आगे आ जाएगा, लॉग एक्स माइनस फोर और साथ में लॉग एक्स का भी डिफरेंशिएशन होगा, चेन रूल के हिसाब से ये आ गया, और वन का इंटीग्रेशन करेंगे तो ये एक्स हो जाएगा डी एक्स। ये एज इट इज़ हम इसको रहने देंगे, three log x power minus four d x. अब यहाँ पे इससे हम और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये तो है x upon log x power three, यानी ये हमने एज इट इज़ लिख दिया, माइनस, अब यहाँ पे देखो माइनस माइनस का प्लस हो गया है, एक ये नेगेटिव साइन है और एक यहाँ पर ये है, तो, तो ये प्लस हो गया है और ये इससे कट गया है। यहाँ पर ये हो जाएगा three log x power minus four d x और यहाँ पर ये है three log x power minus four d x. तो now you can clearly see ये कैंसिल हो रहे हैं और हमारा आंसर आ गया है x upon Log x power three and plus integral constant हम लगा देंगे। ओके, तो दिस इज़ our answer. अब इसे हम दूसरे मेथड से करते हैं। यहाँ पे हम जब दूसरा मेथड लगाएंगे तो इसमें हम पुट करेंगे log x is equal to t। अब log x अगर t है तो x क्या हो जाएगा, e पावर t, ऐसा हो जाता है, ठीक है। If log x is t, x e power t हो जाता है और dx हो जाएगा e t d t। अभी तक ठीक है। तो जो इंटीग्रल है दिस बिकम्स, यानी ये जो हमारा इंटीग्रल है ये बन जाएगा log x, तो हमने t ले रखा है, t minus three upon t power four, और ये हो गया है ई टी डी टी। अब यहाँ पर क्या है, ई टी, और ये क्या हो जाएगा, देखो इनको सेपरेट करेंगे हम तो one upon t power three minus three upon t power four d t. और इसका इंटीग्रेशन होता है, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, सीधा e power t into one upon t cube. अब ऐसा क्यों होता है, ये एक प्रॉपर्टी है। वो प्रॉपर्टी है कि अगर हमारे पास है इंटीग्रेशन ई एक्स एंड कोई फंक्शन है हमारे पास और साथ में उसका डेरिवेटिव उससे ऐड हो रखा है, तो ये आ जाता है ई एक्स और वो फंक्शन आ जाता है। ये डायरेक्ट फॉर्मूला है। तो यहाँ पे आप देख सक-, देख सकते हैं कि जो इसका डेरिवेटिव है बिल्कुल यही है। अगर आप वन अपॉन टी क्यूब को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये इस तरह से बन जाएगा और इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे टी ये माइनस फोर, तो बेसिकली ये चीज़ आ जाएगी। तो यहाँ पर ये है और इसका डेरिवेटिव इसके साथ ऐड हो रखा है। तो बिल्कुल अगर आप देखें तो यही वाली सिचुएशन है जो कि यहाँ पर है। तो यानी हम ये यूज़ कर सकते हैं प्रॉपर्टी, तो हमने यहाँ पर ये यूज़ कर दी है। और आप यहाँ पे ये लिख भी सकते हैं, ठीक है, कि because, because of this property we are writing this, we are using this. And वापस यहाँ पर हम पुट कर देंगे टी क्या था, log x, log x upon log x cube and e power log x, ये होता है एक्स, ई से लॉग इस तरह से कैंसिल हो जाता है एक तरह से, तो एक्स अपॉन लॉग एक्स, इसमें ये इंटीग्रल कांस्टेंट सी इसमें ऐड हो रखा है। ये हमारा आंसर आ चुका है। तो आई होप आपको समझ आया होगा ये solution. It's a very important question, previous year exam में भी पूछा गया था, तो इस तरह से ये होगा।